हाई वेल्कम बैक टो इंग्लिस अवेनू आज हमारा जो ऑनलाइन जीडी का पहला सेसन है यानि कि फोर सेशन ऑफ दो ऑनलाइन गुरूप डिसकेशन तो इसमें हम बात करेंगे वाट दो फोर पॉइंट्स जो आपको अभी सा याद रखना होगा अगर आपको ऑनलाइन यूगलllä दाट मेंबि माइकोसक्टीअ और दाट मेंगी जो बीचशन चनवें अपनोरी के यूज कर रहये मोसे और इस भीत्य में आपको प्रिकेशन करेंगैसर चिपने कि अपको कह लिए यूज करुझे है और उस हिसाब्सें आपको प्रिपरिप्यार करना आओ आ कि उस होने गोहाएं पाट mm क्योंकि हमें पता नहीं के साथ मेरेगा जाएगा, but previously as a technician student और हमें knowledge है अजकल virtual world के बारे में तो हमें पहले ही उस knowledge को adapt के लेना चाहिए second, जो बहुत important है, have a good microphone and good webcam, यानि कि आपको, you must have a good audio video equipment, चूँँ या ज़रूरी है, पहरा चीज है कि you should forget about the earphone, mobile earphone, rather you can use a mic or a good bluetooth headphone also, और else we can use a 3.5 mm jack bluetooth headphone, क्योंकि उसमें फरक क्या होता है, जब आप earphone से बात करते हो, तो बार बार उसको लेके मूँ पे लगाना होता है और बात करना होता है, तो it is always better कि आप एक headphone use किजे, good quality of headphone, दूसरा चीज, वीडियो quality बहुत important होता है, जब आप एक online group discussion या फिर online किसी भी एक meeting पे आप बेढ़ते हो, वाई that is important, कई बार होता है कि देखेंगे आप classes में क्या होता है ना, students video off करते हैं and they used to say कि मैं इधर होता हूँ, वहाँ classes कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, पता भी नहीं चलता है, आपको वीडियो completely on रखना होगा, क्योंकि वह एक positive environment करता है और एक positiveness करता है, क्योंकि आपको interviewer देख रहा है, जरूर सुन रहा है, आप जो बोल हो सुन रहा है, बट कई बार क्या होता है न, वह आपको देख रहा है and that is very important and one most important thing, अगर आप mobile phone यूज कर रहे हो, skip it, mobile phone आपके पास अगर एक laptop है, तो लाप टॉप साही जोईन करना सबसे बेटर है, क्योंकि उसमें थोड़ा screen बढ़ा हाता है, so that you can also get the information की बाकी लोग क्या, कैसे बोल रहे है, and also you can show your body language, थोड़ा सा बेट का है, वर्टुली जब आप कर रहे हो, तो थोड़ा सा अपना hand movement पर सकता है, लेकिन mobile में वो कहा होता है, थोड़ा squeezing part हो जाता है, तो अच्छा नहीं दिखता है, नहीं आपका भी जो एक होता है, कि बॉड़ी पार्ट दिखना है, मतलब हो squeeze जैसा दिखता है, पोट्रेट में पर आजाता है, या तो फिर इसा flat में भी रखते हो, तो तो भी ए नहीं होता है, so always use a laptop rather than a mobile, and remember, don't use mobile your phone, use a good quality of headphone, and the third is video, for video you must use a webcam, why webcam, अगर आपके पास apple का की product है, यानि कि macbook air, macbook pro है, तो आपको webcam जरूर नहीं है, अगर आपके पास एक normal laptop है, तो आपको जरूर जाना होगा एक webcam के लिए, कि आपका जो वीडियो का clarity है, वो normal laptop है उतरा webcam, next, the third point, which is very important, you should sit in a quiet place, why this is important, आपके जो background हो, बहु क्लीर होना चाहिए, आप कहीं एक रूम पे बेढ़ जाए, जिसमें एक अच्छा सा clean background होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप यहां पे बेटे हुऊ हो पीछे, आपका कुछ भी सामान पड़ा हुआ है, या तो ड्रेस वहां पे लगा हुआ है, यह background नहीं आना चाहिए, यू must have a good background with a quiet place, आप अपने आपको एक रूम में लॉक कर लो, जहां पे कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, ऐसा रहा हो कि आपका GD चल रहा है, आप वीडियो मोन पे हो कोई आ रहा है, आपको भुला के जा रहा है, कोई पीछ यू must have a good internet connectivity, यह बहुत जरूरी है, मालेज आपके पास सारे tools है, equipment है, जैसे की webcam है, good quality of headphones है, आप एक अच्छे जगा पर बैठ चुके हो, आपके पास lights अच्छे हैं, आपके पास background अच्छे हैं, बट आपका internet connectivity अच्छा नहीं है, कई बार क्या होता नहीं है, कि internet connectivity के जैसे आपका बार-बार कट होता है, वीडियो अफ हो जाता है, कट हो जाता है, आप बार-बार meeting को छूड़ जाता है, so it creates a lot of disturbances, और also it creates a negative impact to the interviewer, so be careful, you must have a good internet connectivity, पहले से आप चेक करके रखिए कि data balance कितना है, अगर data balance कम है, तो go for extra data voucher, आप एक data voucher, रिचार्ज करके रख तकि आपका काम बन जाए, अगर आपका internet connectivity बहुत slow है, previously आप चेक कर लेजे कि वहाँ पर कौन सा connectivity ज्यादा speed आ रहा है, कौन से network पर ज्यादा speed आ रहा है, उसी network को use किजे, क्योंकि ये थोड़ा सा जो mobile application हो या फिर जो software meeting applications जितने भी बने हुए, software बने हुए, थोड़ा सा data consume करता है, और सोड़ा सा strong internet connectivity चाहिए होता है, जितना आपका strong internet connectivity होगा, आपका जो आवाज है, वो तूटेगा नहीं, बीद से बहुत सरे students क्या करते हैं, पहले focus करते हैं, कैसे start करना है, क्या बोलना है, but before that you should focus on this part, कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, और किस तरह के background बनाना है, क्या tools यूज करने चाहिए, कौन से headphone यूज करने चाहिए, कौन से background यूज करने चाहिए, कौन से internet connectivity यूज करने च इसका जो screen size होता है थोड़ा सा बड़ा होता है और उसमें आपको थोड़ा comfortableness feel भी होता है थोड़ा distance में आप रख क्याराम से बेट सेखते हो So always use a laptop rather than a mobile तो दूसरे session पर बात करेंगे दूसरे part पर कि कैसे और GD का और online GD का और क्या क्या चीज़े हैं उस पर पूरा completely बात करेंगे I hope कि ये video आपको अच्छा रग रहा है if you are enjoying the videos if you are getting some knowledge don't forget to share with the people or don't forget to share with the needy ones अगर आपका placement खतम हो गया है आपको जरूरी नहीं है so do share with your friends जिनको जरूरी है placement के लिए चलिए मिलते हैं दूसरे part पर तब तक bye bye take care